नमस्कार दोस्तों, NCERT Class 10th Economics की किताब चल रही है, इसके चैप्टर नंबर 4 पे हम लोग पहुंच चुके हैं। टाइटल क्या है? GLOBALISATION and the Indian economy. GLOBALISATION की बात की जाए, हमारे पास चारों तरफ जो चीज भी आज की डेट में दिख रही है that is a part of GLOBALISATION. भाई आज की डेट में दुनिया भर में जहां जहां पे भी कंज्यूमर्स हैं उनके पास वाइड चॉइसेस हैं गुड्स की, सर्विसेज की, अलग अलग प्रकार की गुड्स सर्विसेज उनके पास है। भाई लेटेस्ट मॉडल कैमरे का, मोबाइल फोन का, टेलीविजन का, सैमसंग हो, ठीक है भाई, आपका शाओमी हो, सब लोग अपने टीवी, सब लोग अपने मोबाइल्स बेच रहे हैं, सबकी अपनी अपनी खासियत है। हर साल ऑटोमोबाइल का नया मॉडल दिखता है, इतना सीसी, इतना सीसी, ये अलॉय ब्रेक, ये डिस्क ब्रेक, ये सब किसकी वजह से हो रहा है? ये सब हो रहा है GLOBALISATION की वजह से। एक समय था कि एम्बेसडर और फिएट की गाड़ी ही दिखती थी, तो भाई एम्बेसडर की गाड़ी का जो शीशा घुमाने वाला जो होता है ना, कि शीशा ऊपर नीचे करने वाला जो हैंडल होता था, वो एक कमजोर आदमी नहीं घुमा सकता था। उसके लिए भाई एक अच्छा खासा अट्टा कट्टा आदमी चाहिए, वही घुमा पाता था, तभी शीशा ऊपर नीचे जाता था। इतने बुरे हालात थे। अब तो एक बटन दबाया, शीशा ऊपर नीचे। तो पहले के समय में नई नई जब चाउमीन, अगर आपको याद हो छोटे में, ठीक है, नई नई जब चाउमीन आई थी ना बाहर से इंडिया में, तो लोग बोलते थे यार ये चाउमीन कोई बड़ी स्पेशल टाइप की चीज है यार, कुछ अलग ही चीज है, हमने खाई है, क्या गजब की चीज है। मतलब चाउमीन के लिए लोगों के दिमाग में इतना क्रेज था, और आज की डेट में चाउमीन हर दूसरी जगह पे मिलती है, हर दूसरे नुक्कड़ पे आपको चाउमीन का ठेला दिख जाता है आपके यूपी वगैरह में, बहुत कॉमन बात हो गई। रेस्टोरेंट्स में नाना प्रकार की चाउमीन आपको आज की डेट में नजर आ जाएगी, हाक्का नूडल्स, फलाना नूडल्स। एक समय पे जब ये चाउमीन बाहर से, ये चाउमीन को बनाने का तरीका बाहर से इंडिया में आया था, लोगों ने बोला था भाई हमने खाई है, कुछ तो उसमें अजब अलग है। तो ये GLOBALISATION मतलब कि दुनिया भर में लोग जिन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस प्रकार से चीजें कर रहे हैं, खा पी रहे हैं, उन तरीकों को इंडिया में लेके आना। और केवल इंडिया में नहीं, इंडिया के तरीके दूसरी जगहों पे जाएंगे और दूसरी जगहों के तरीके दूसरे देशों के तरीके इंडिया के अंदर आएंगे। तो आज की डेट में इंडिया केवल इंडिया में बनाई हुई कारें नहीं खरीद रहे हैं, हमारी, हम लोग दुनिया भर की कंपनी की कारें खरीद रहे हैं। तो अगर आपके पास पैसा है तो भाई आप किसी भी कंपनी की कार को इंडिया में इंपोर्ट कर सकते हो। टेस्ला ने इंडिया में कारें बनानी शुरू कर दी हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा पैसा है तो ये जो ऑडी और टाइप की कार्स होती हैं, ऑडी और बीएमडब्ल्यू टाइप की, इनको आप हैवी इंपोर्ट ड्यूटी लेके इंडिया के अंदर इंपोर्ट कर सकते हो। आपको कोई नहीं रोक सकता अगर आप इन चीजों को अफोर्ड कर सकते हो तो। ब्रांड अलग-अलग प्रकार के, और ये ब्रांड केवल कारों में नहीं, घड़ियों में, शर्टों में, टेलीविजन में, फ्रूट जूसेस में, हर जगह आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और ये जो wide ranging choice of goods है ना, अभी से अगर आप दो डेकेड्स पहले चले जाइए, इनफैक्ट मैं आपसे बोलूंगा 1991 से अगर आप पहले चले जाओ, अब तो 30 साल की बात हो गई, 1991 से भी 2000 के टाइम पीरियड में बाहर की चीजें इतनी मार्केट में नहीं आएंगी, 2000 के बाद बहुत तेजी से आनी शुरू हुई। हालांकि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, GLOBALISATION तो 1991 में ही आ गया था, market economy reforms, but market economy reforms आने के बाद धीरे-धीरे उनका मार्केट में एंट्री मारने में समय लगता है, एक क्वेश्चन पीरियड चाहिए।
तो भाई कहीं ना कहीं 1995 कह लीजिए या फिर 2000 के बाद कह लीजिए, तो बाहर के रहने के तरीके, तौर तरीके, बाहर की चीजों के इस्तेमाल करने के तौर तरीके, ये बहुत तेजी से इंडिया में एंट्री मारे हैं। Wide ranging of goods India में एंट्री मारी है। और के और ये सब चीजें दो डिकेड्स पहले अवेलेबल नहीं थी। In a matter of years हमारे जो मार्केट्स हैं वो पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं और ये लोगों की लाइफ पे जबरदस्त तरीके से इफेक्ट ला रहा है। लोगों का जीने का तरीका, लोगों की चीजों को पसंद करने का तरीका, हर चीज बदल चुकी है। और इसमें मेजर रोल कैसे देखते हैं तो भाई प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज को देखना पड़ेगा। अगर आप ट्वेंटियथ सेंचुरी के मिडिल में चले जाओ, मतलब नाइनटीन फिफ्टीज के लगभग चले जाओ, तो आपको पता है कि हमको आजादी ही 1947 में मिली है। नाइनटीन फिफ्टीज से पहले बहुत सारी कंट्रीज गुलाम हुआ करती थी, जिनको आप बोलते थे कोलोनाइज्ड कंट्रीज, ओके। और कुछ कंट्रीज ही राजा थी, जैसे कि यूके ले लीजिए, स्पेन ले लीजिए, फ्रांस ले लीजिए, यूएसए ले लीजिए, ठीक है, जर्मनी ले लीजिए। हालांकि जर्मनी काफी बर्बाद हो गया था वर्ल्ड वॉर में। तो कहीं ना कहीं ये कंट्रीज राज करती थी और बाकी सारी कंट्रीज गुलाम थी। तो ये कंट्रीज अपने राज के हिसाब से चीजों का इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती थी। तो raw material, food stuff, finish products की ट्रेडिंग उस समय पे भी होती थी, लेकिन कुछ इस प्रकार से होती थी कि इंडिया से रॉ मटेरियल्स भर भर के, फूड स्टफ भर भर के लेके जाया जाता था इंग्लैंड में, और इंग्लैंड में इन रॉ मटेरियल्स को इंग्लैंड की जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वाली फैक्ट्रीज है उनमें एम्बेड करके फिनिश्ड प्रोडक्ट्स बनाए जाते थे, और फिर ये फिनिश्ड प्रोडक्ट्स इंडिया में लाए जाते थे ताकि इंडिया के लोग इनको खरीद के इस्तेमाल कर सके। तो ये जो ट्रेडिंग चैनल था ये हमेशा से चल रहा था। ये ट्रेडिंग चैनल ऑपरेट किस हिसाब से करता था? ये ऑपरेट उन कॉलोनियल कंट्रीज के हिसाब से करता था जिन्होंने ऑलमोस्ट पूरी दुनिया को अपना गुलाम बना रखा था, ठीक है भाई। लेकिन धीरे धीरे कॉलोनियलिज्म वाली ये प्रथा खत्म हुई, देशों को आजादी मिलना शुरू हुई। हम उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुए, बहुत सी और कंट्रीज भी धीरे धीरे आजाद होने लगी। उसके बाद आएंगी सीन पे कौन सी लार्ज कंपनीज, जिनको आप बोलते हो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस, एमएनसीज। एमएनसीज के साथ तो वैसे भी इंडिया में एक स्टेटस सिंबल जुड़ा हुआ है, तो मेरा बेटा एमएनसी में काम करता है, मेरी बेटी का एमएनसी में इंटरव्यू, इस प्रकार की चीजें अक्सर कर आप सुनते रहते होंगे। एमएनसी क्या होती है? एमएनसी एक ऐसी कंपनी होती है जो ओन करती है या कंट्रोल करती है प्रोडक्शन को केवल एक नेशन में नहीं, एक से ज्यादा नेशन में। एमएनसी ने अपने ऑफिसेस को और फैक्ट्रीज को स्टैब्लिश कर रखा है दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में क्यों? क्योंकि वहां पे उनको चीप लेबर पे और बाकी रिसोर्सेज सस्ते में मिल रहे हैं। तो जब बाकी रिसोर्सेज सस्ते में मिल रहे हैं तो इस एमएनसी की जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो घट जाती है और इनका प्रॉफिट बढ़ जाता है। और एक कॉमर्शियल एंटरप्राइज का जो सबसे बड़ा मोटिव होता है वो ये होता है कि भाई प्रॉफिट्स बढ़ाओ। एक बिजनेस अगर आप करोगे, एक धंधा अगर आप करोगे, तो आपका सबसे पहला मोटिव है कि प्रॉफिट बढ़ाओ। बिना प्रॉफिट के, बिना प्रॉफिट मोटिव के अगर कोई लोगों के लिए कुछ कर सकता है तो वो सरकारें कर सकती हैं, ठीक है। सिविल सोसाइटी ग्रुप्स कर सकते हैं, सोशल ग्रुप्स कर सकते हैं, कॉर्पोरेट्स, एमएनसीज, ये सिर्फ प्रॉफिट मोटिव पे काम करते हैं।
फिर आगे देखते हैं spreading of production by an MNC. एक एमएनसी, एक एग्जांपल दिया गया यहाँ पे, मान लीजिए ये एक इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट बनाती है। अभी इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट का जो डिजाइन होगा ये एमएनसी कहाँ पे बनाएगी, तो ये यूनाइटेड स्टेट्स में बनाएगी। डिजाइन से रिलेटेड सारा काम यूनाइटेड स्टेट्स में होगा, लेकिन इसके जो छोटे-छोटे कंपोनेंट्स हैं वो कहाँ मैन्युफैक्चर होंगे, चाइना में होंगे। इन कंपोनेंट्स को असेंबल कहाँ किया जाएगा, तो भाई मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप में असेंबल किया जाएगा और फाइनली इनको दुनिया भर में बेचा जाएगा। इनको असेंबल मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप में क्यों किया जा रहा था, क्योंकि भाई North America, South America, Europe, ये मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप के बहुत पास है, तो कम लॉजिस्टिक कॉस्ट से फाइनल मार्केट तक इन चीज़ों पे पहुंचाया जा सकता है। लेकिन आज की डेट में जो लग्जरी आइटम्स है, जो महंगे आइटम्स है, ये पूरी दुनिया में बिकते हैं। तो अब ज़्यादातर जो आइटम्स होते हैं वो चाइना में ही असेंबल होते हैं और बनते भी चाइना में ही है। कहीं ना कहीं अगर आप आईफोन की बात करो। अच्छा, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में एक और बात हो जाए, देखिए कुछ सर्विसेज जो कि यूएस और यूके के मार्केट में प्रोवाइड की जाती है, जैसे मान लीजिए यूके में कोई वॉशिंग मशीन बेचने वाली कंपनी है या कोई टेलीविजन बेचने वाली कंपनी है या यूएस में ऐसी कोई कंपनी है, तो इनकी डिजाइनिंग तो यूएस में होगी, ठीक है ना। इनके कंपोनेंट्स का मैन्युफैक्चर होगा कहाँ पे, चाइना में, और मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप पे इनको असेंबल किया जाएगा और फाइनली इनको वहां पे बेचा जाएगा। जब बेचा जाएगा उसके बाद कॉल सेंटर की सर्विसेज, तो भाई टीवी को कैसे इंस्टॉल करना है, अगर टीवी बंद हो गया तो कैसे ट्रबल शूट करना है, इसके लिए कॉल सेंटर सर्विसेज कहाँ पे होंगी, तो वो इंडिया में होंगी। यहाँ पे नीचे आपको एक कॉल सेंटर नजर आ रहा है बेंगलुरु में, यहाँ पे प्रॉपर टेलीकॉम फैसिलिटीज होती है, इंटरनेट होता है, तो बाहर के कस्टमर्स फोन करते हैं, वो फोन इस कॉल सेंटर में किसी कॉल सेंटर एम्प्लॉय के पास जाएगा। इन एम्प्लॉयज को पहले ही इन इंडस्ट्रियल मशीन्स की सर्विसिंग के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है, तो ये लोग ट्रबल शूट करेंगे और उस हिसाब से इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करेंगे। तो आईटी सेक्टर में जो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं ना, उसमें एक बहुत बड़ा एक्सपोर्ट इन आईटी सर्विसेज का है, जो कि हमारे देश के जो लोग हैं, जो यंग स्टाफ है, जो कि इंग्लिश अच्छी बोल लेता है, वो यहाँ पे बैठ के काम करता है बाहर के देशों के लिए और उनको पैसा भी मिलता है। ओके, तो भाई यहाँ पे हमने देखा कि एमएनसी अपना फिनिश गुड्स और प्रोडक्ट्स बाहर बेच रही है, पूरी दुनिया में बेच रही है, लेकिन और भी कुछ गुड्स एंड सर्विसेज बिक रहे हैं और ये goods and services globally produce हो रहे हैं और बहुत कॉम्प्लेक्स वेज में एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। जैसे कि चाइना के रिस्पेक्ट में देखा गया कि एक चीफ मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन है। मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप में असेंबली क्यों हुई? क्योंकि ये यूएस और यूरोप के मार्केट्स के पास है। अब तो खैर दुनिया भर में मार्केट्स डेवलप हो गए हैं, तो चाइना में ही असेंबली होने लगती चीज़ों की। और इंडिया में एक हाईली स्किल्ड इंजीनियर्स हैं जो कि प्रोडक्शन के टेक्निकल एस्पेक्ट्स को समझते हैं, और यहाँ पे एक एजुकेटेड इंग्लिश स्पीकिंग यूथ है जो कि कॉल सेंटर की कस्टमर सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकता है।
तो कुल मिला के इस प्रकार से अपने प्रोडक्शन प्रोसेस को पूरी दुनिया में फैला के ये एमएनसीज करती क्या है, ये एमएनसीज अपनी कॉस्ट को कट करती हैं। 50 से 60% ये अपनी कॉस्ट कट कर देती हैं और ये 50 से 60% इन एमएनसीज का प्रॉफिट हो जाता है। तो इन एमएनसीज के लिए विन विन गेम हो जाता है। ठीक है, विन विन गेम कैसे हो जाता है कि ये एमएनसीज अपने घर में जब काम करती हैं तो नाना प्रकार की इनको प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप इस फोटो में देखिए, ये एमएनसी अगर यूएसए या यूके में काम कर रही है तो वहां पे जो एम्प्लॉयज हैं वो बेटर कंडीशंस वर्क मांग रहे हैं, हायर वेजेस मांग रहे हैं। अभी ये जो एम्प्लॉयर है, कंपनी चलाने वाला आदमी है, वो बोलेगा कि भैया यहाँ पे अगर हम इनको वेजेस ज़्यादा देंगे और बेटर कंडीशंस देंगे तो हमारा तो खर्चा ज़्यादा होगा ना। एक काम करो, इस इंडस्ट्री को इंडिया या चाइना शिफ्ट कर दो, तो चाइना में इनको बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर मिलेगा, चीप लेबर मिलेगा, तो आराम से अपना काम चला पाएंगे। ओके, आईटी सर्विसेज इंडिया वाले प्रोवाइड कर देंगे और कहीं ना कहीं इन जगहों पे इनको टैक्स रिमिशन मिलता है, कम टैक्स देना पड़ेगा। यूएस, यूके और यूरोपियन मार्केट्स में टैक्स बहुत ज़्यादा देना पड़ता है, बट डेवलपिंग कंट्रीज के मार्केट में टैक्स कम देना पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं उनकी सरकारें इस प्रकार के कॉर्पोरेट्स को बहुत सपोर्ट देती हैं। आप देखिए हमारे देश के प्रधानमंत्री और फाइनेंस मिनिस्ट्री हर जगह जाके कंपनीज को इन्विटेशन देते हैं कि आइए इंडिया में इन्वेस्ट करिए, इंडिया में इन्वेस्ट करिए। चूंकि हमारी भी मजबूरी है, अभी जब तक ये कंपनीज आके इन्वेस्ट नहीं करेंगी तब तक एम्प्लॉयमेंट कहाँ से लाओगे। अगर सर्विस सेक्टर और इंडस्ट्रियल सेक्टर में, अगर आप मान लीजिए सेकेंडरी सेक्टर में आपको एम्प्लॉयमेंट चाहिए, सेकेंडरी और सर्विस सेक्टर में अगर आपको एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना है तो भाई आपको ऐसी इंडस्ट्रीज को इंडिया में बुलाना ही पड़ेगा, क्योंकि प्राइमरी सेक्टर जिसमें एग्रीकल्चर आता है वो ऑलरेडी ओवरलोडेड है। सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी के रिस्पेक्ट में मैं पहले बात कर चुका हूं चैप्टर नंबर 1 2 में, इसी NCERT Class 10th की ECONOMICS की किताब में। फिर बात करते हैं इंटरलिंकिंग प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज। ठीक है भाई, एमएनसीज नॉर्मली कर अपना प्रोडक्शन वहां पे सेटअप करती हैं जो उनके मार्केट के पास होता है, जहां पे इनको स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर दोनों कम दाम पे मिल जाए, जहां पे सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन अवेलेबल हो, जहां पे इन एमएनसीज की बात सुनने को वहां की सरकारें तैयार हो, वहां की सरकारें इन एमएनसीज को कुछ फेवरेबल चीजें देने के लिए तैयार हो। और जब ये सारी कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तो एमएनसीज अपनी फैक्ट्रीज को सेटअप करती हैं, अपने ऑफिसेस को सेटअप करती हैं प्रोडक्शन के लिए। जब ये कंपनीज ऑफिसेस को सेटअप करती हैं, कंपनी को सेटअप करती हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट करती हैं। कैसा इन्वेस्टमेंट? तो जमीन खरीदेंगी, जमीन में बिल्डिंग बनाएंगी, मशीन्स लेके आएंगे, इक्विपमेंट लेके आएंगे। ये सब क्या है? ये इन्वेस्टमेंट है। इसको बोला जाता है फॉरेन इन्वेस्टमेंट। इस फॉरेन इन्वेस्टमेंट को आप ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट भी बोल सकते हो अगर एक इंडस्ट्री को बिल्कुल नए सिरे से सेटअप किया जा रहा है। और अगर एक एग्जिस्टिंग कंपनी को बाई कर लिया और उसको इंप्रूव कर दिया तो वो ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट होगा। हालांकि दोनों ही प्रकार के इन्वेस्टमेंट अच्छे होते हैं। जब भी इस प्रकार का कोई इन्वेस्टमेंट एक एमएनसी करती है तो वो एमएनसी इसके पीछे काफी सोच फरोख के काम करती है, कहीं ना कहीं सोच के चीजें करी जाती है जिसमें प्रॉफिट एलिमेंट को प्रॉपर ध्यान दिया जाता है। ठीक है भाई, तो एमएनसीज नए सिरे से भी इंडस्ट्री सेटअप कर सकती है और एमएनसीज जो प्रोडक्शन करेंगी वो लोकल कंपनीज के साथ टाई अप करके भी कर सकती हैं। ठीक है भाई, जॉइंट प्रोडक्शन में क्या करेंगी कि ये जो एमएनसीज होंगी ये इन्वेस्टमेंट, एडिशनल जमीन, एडिशनल नई मशीन्स फॉर फास्टर प्रोडक्शन, ये सब चीजें अवेलेबल लोकल कंपनीज को अवेलेबल करवाएंगी, लोकल कंपनीज को टेक्नोलॉजी अवेलेबल करवाएंगी, लोकल कंपनीज पास में आराम से जो गरीब तबका है उसको हायर कर सकते हैं और कुल मिला के एक विन विन सिचुएशन हो जाती है इन फॉरेन कंपनीज के लिए और लोकल कंपनीज के लिए। हालांकि जो मेन प्रॉफिट होता है वो इन फॉरेन कंपनीज को ही होता है। ओके, जो सबसे कॉमन रूट होता है इन्वेस्टमेंट का, ये एमएनसीज बहुत सारी लोकल कंपनीज को खरीद लेती हैं अपने प्रोडक्शन को एक्सपेंड करने के लिए। और जिनके पास बहुत दौलत है, ये एमएनसीज बहुत दौलतमंद होती हैं, बहुत पैसा होता है इनके पास, इतना पैसा होता है, डेवलपिंग कंट्रीज का जो बजट है ना, उस बजट से ज्यादा तो इन कंपनीज का टर्नओवर होता है। कैरगिल फूड्स नाम की बहुत बड़ी अमेरिकन एमएनसी है जिसने बहुत सारी छोटी-छोटी इंडियन कंपनीज को खरीद लिया, जैसे पराग फूड्स को। ठीक है, पराग फूड ने बहुत बड़ा मार्केटिंग नेटवर्क फैलाया है इंडिया में और पराग के जो ब्रांड है वो बहुत रेप्यूटेड है। पराग की चार ऑयल रिफाइनरीज हैं जहां पे वो एडिबल ऑयल, वो कच्ची घानी का तेल और इस प्रकार के जो तेल जो कि हम लोग अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं उनको प्रयोग करता है और कहीं ना कहीं इस परख फूड को करगिल एमएनसी ने खरीद लिया है ताकि इंडिया का ये जो फूड मार्केट है उसमें करगिल फूड्स अपनी एंट्री मार सके और उसने एंट्री मारी भी है। उसी प्रकार से बहुत सारी बड़ी-बड़ी एमएनसीज जिनकी वेल्थ बहुत ज़्यादा बड़ी है वो अपने वेल्थ का इस्तेमाल करके इस प्रकार से लोकल और डोमेस्टिक मार्केट्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं ताकि काफ़ी सारा प्रॉफिट ये कमा सके और ये प्रॉफिट कमाते भी हैं और कहीं ना कहीं ये प्रोडक्शन को भी कंट्रोल करते हैं। प्राइवेट सेक्टर को ऑटोनॉमी मिलेगी, वो प्रोडक्शन करेगा और वो प्रोडक्शन इस हिसाब से करेगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सके। तो पॉलिटिशियंस, हर चीज़ इनकी जेब में रहती है और ये एमएनसीज हर फील्ड में घुस चुकी हैं, चाहे वो गारमेंट हो, फुटवियर हो, स्पोर्ट्स आइटम हो, कोई भी हो। इन एमएनसीज ने दुनिया भर के छोटे-छोटे प्रोड्यूसर्स के साथ बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रखे हैं और उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये छोटे-छोटे प्रोडक्टर्स, ये प्रोड्यूसर्स इनको प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, आपने कुछ ब्रांड सुने होंगे, ओल्ड नेवी नाम का एक ब्रांड सुना होगा आपने, गैप नाम का एक ब्रांड सुना होगा, ठीक है, आपने ज़ारा नाम का एक ब्रांड सुना होगा। आपको पता है इंडिया से जो गारमेंट एक्सपोर्ट करते हैं ना, हो सकता है कि ज़ारा की एक शर्ट, मान लीजिए आपका मूड बना, आपके पास बहुत सारे पैसे आ गए, कल की डेट में हम न्यूयॉर्क घूमने गए और न्यूयॉर्क को किसी फैंसी से मॉल में आप गए और वहां पे आपने ज़ारा की एक शर्ट खरीद ली और उसके लिए मान लीजिए आपने पैंतीस डॉलर वहां पे खत्म किए, ठीक है, पैंतीस डॉलर को अगर अस्सी रुपए प्रति डॉलर के हिसाब से मैं कैलकुलेट करूं तो लगभग अट्ठाईस सौ रुपए लगभग हो गया, आठ पच्चीस चालीस, आठ तीन चौबीस, अट्ठाईस सौ रुपए, ठीक है भाई। ये जो अट्ठाईस सौ रुपए की शर्ट है ना ज़ारा की, जो कि आपने न्यूयॉर्क के एक मॉल से खरीदी है, हो सकता है ये ज़ारा की शर्ट इंडिया से आई हो और हो सकता है क्या आती ही है इंडिया से या बांग्लादेश से या किसी एक और ऐसी कंट्री से। आपको पता है इंडिया में जो छोटे-छोटे गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको ये ज़ारा, ओल्ड नेवी और गैप जैसे ब्रांड बल्क शर्ट्स का ऑर्डर प्लेस करते हैं और एक शर्ट के मुश्किल से ढाई सौ रुपए और तीन सौ रुपए देते हैं। ओके, तीन सौ रुपए में ये गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स इंडिया वाले पूरी की पूरी फैशनेबल शर्ट बना के इन ज़ारा जैसे ब्रांड को एक्सपोर्ट कर देंगे और ये तीन सौ रुपए की शर्ट ज़ारा अपने मार्केट में अट्ठाईस सौ, दो हजार, पांच हजार की बेचेगा। और जो हमारे देश के डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं वो इस बात को जानते हैं कि फॉरेन मार्केट्स में शर्ट महंगी बिकेंगी, पर वो कर कुछ नहीं सकते क्योंकि ये बड़े-बड़ी जो MNCs है ना, ये पूरी की पूरी सप्लाई चेन को डोमिनेट करते हैं। इनके मार्केटिंग नेटवर्क्स बहुत स्ट्रांग है। हमारे देश के जो छोटे-छोटे प्रोड्यूसर्स हैं ना, इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, या तो इन इंटरनेशनल प्रोड्यूसर्स की बात मानो या मत मानो, दो ही ऑप्शन है यहाँ पे, समझ गए। ये जो MNCs हैं वो इन प्रोडक्ट्स को अपने ब्रांड नेम के अंदर भेजते हैं और महंगे दामों पे भेजते हैं। ये MNCs पहले से ही उस शर्ट की डिजाइन, उसके प्राइस, उसकी क्वालिटी, डिलीवरी, लेबर कंडीशन सब कुछ बता देते हैं इन डिस्टेंट लेबरर्स को। इन डिस्टेंस आप कह सकते हो कि ये हमारी फैक्ट्रीज को जो कि इंडिया में ऑपरेट करती है, इंडिया की फैक्ट्रीज अलग से लोगों को एक्सप्लॉइट करेंगी तो टेलर, स्ट्रेचर उनको ना के बराबर पैसे दिए जाते हैं। कितने कम पैसे दिए जाते हैं इसके बारे में मैंने पहले की अपनी NCERT किताब में बात की हुई है। यहाँ पे देखिए कुछ वुमेन बैठ के फुटबॉल बना रही हैं और ये football large MNCs developed markets में बेचेंगे, लेकिन यहाँ पे हमारी लेडीज बैठ के ये बात बना रही हैं। इसके इन लेडीज को ना के बराबर पैसे मिलेंगे, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट्स में ये फुटबॉलें कितनी महंगी बिकेंगी इसका कोई हिसाब नहीं। ठीक है भाई, तो MNCs किस प्रकार से प्रोडक्शन को और लोकल प्रोड्यूसर्स को पूरी दुनिया में इन्फ्लुएंस करती है, ये बात तो आपको पता ही है। क्योंकि ये जो MNCs है ये पूरी की पूरी सप्लाई चेन को, पूरे के पूरे मार्केटिंग नेटवर्क को डोमिनेट करती है। ओवरऑल पूरा का पूरा प्रोडक्शन प्रोसेस ना केवल इनके देश में जहां पे ये अपने प्रोडक्ट्स को बेच रहे हैं, कहीं ना कहीं जहां पे वो प्रोड्यूस हो रहा है प्रोडक्ट वहां के डोमेस्टिक प्रोडक्शन मार्केट को भी ये डोमिनेट करते हैं। और ज़ारा और ओल्ड नेवी और गैप जैसे ब्रांड्स तो आपको पता ही है कि किसी एक देश में चीजें नहीं बेचते हैं, चाहे इंडिया देख लीजिए, यूरोप देख लीजिए, North America, South America, Australia, China, हर जगह पे इस तरीके के जो ब्रांड्स हैं वो अपनी चीज़ों को बेच रहे हैं। तो ये इतने ज़्यादा ताकतवर हो रहे हैं कि कहाँ पे चीज़ें बिक रही हैं और कहाँ पे चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं, बेचने की सप्लाई चेन, मार्केटिंग, खरीदने का प्रोडक्शन प्रोसेस, सब कुछ इनकी मुट्ठी में है, सब कुछ इनकी जेब में है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं एक ऐसे ही इन्वेस्टमेंट का। फोर्ड मोटर्स नाम की एक American company, one of the world's largest automobile manufacturer है। 26 कंट्रीज में इसके प्रोडक्शन होता है। फोर्ड मोटर्स इंडिया में 1995 में आई और 1700 करोड़ रुपए का एक लार्ज प्लांट फोर्ड मोटर्स ने चेन्नई के पास इंडिया में खोला। ये किसके साथ कोलैबोरेशन में किया? तो महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ कोलैबोरेशन में किया। महिंद्रा एंड महिंद्रा एक मेजर इंडियन मैन्युफैक्चरर था जीप्स और ट्रक्स का। 2017 तक फोर्ड मोटर्स अट्ठासी हजार कार्स इंडियन मार्केट में एक्सपोर्ट कर रहा था, इंडियन मार्केट में बेच रहा था और एक लाख इक्यासी हजार कार्स को साउथ अफ्रीका, मैक्सिको, ब्राजील और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जैसी कंट्री में बेच रहा था इंडिया में बना के। तो इंडिया में कार बिकी और ये देखिए यहाँ पे कंटेनर्स में लोड हो रही है।
तो आज के डेट में भी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मुंबई में जो आपका बलार्ड स्टेट के पास ये जो आपका पोर्ट है, इंडिया का जो सबसे पुराना पोर्ट है, कभी उस पोर्ट के अंदर आप जाओगे ना तो वहां पे बड़े बड़े दो शेड्स हैं, एक शेड इंपोर्ट का है, एक शेड एक्सपोर्ट का है। वहां पे कारें ही रखी रहती है, वो कारें जो कि इंडिया में मैन्युफैक्चर हुई है और बाहर जानी है, और वो कारें जो कि बाहर से इंडिया में आई और इंडिया में यूज होनी है। समझ गए? तो मतलब बहुत बड़े स्केल में इंडिया में कारें बनती हैं और बाहर के देशों में एक्सपोर्ट भी होती हैं। और इंडिया की एक्सपोर्ट की गई कारें आप लोग सोचोगे कि कौन खरीदेगा, भाई लोग खरीदते हैं जो कि सस्ती होती हैं। समझ गए? तो कुल मिला के यहाँ पे सारी चीजें जिस तरीके से ऑपरेट कर रही है, कैसे ऑपरेट कर रही है, फॉरेन trade के थ्रू ऑपरेट कर रही है। मार्केट्स इंटीग्रेट यहाँ पे होते हमको साफ-साफ नजर आ रहे हैं। बहुत लंबे समय से फॉरेन trade ही एक ऐसा चैनल है जिसने अलग-अलग कंट्रीज को एक साथ पकड़ के रख रखा है। ट्रेडिंग रूट्स एंशिएंट इंडिया में ही हमने देखा कि इंडिया और साउथ एशिया को ईस्ट और वेस्टर्न कंट्रीज के साथ जोड़ रहे थे। आपको पता है कि ट्रेडिंग इंटरेस्ट के चलते ही, पैसा कमाने के चलते ही ईस्ट इंडिया कंपनी और बाकी यूरोपियन कंट्रीज इंडिया में आके इन्होंने मार्केट्स को कॉलोनाइज किया, फॉरेन trade किया। आज के डेट में भी कहीं ना कहीं ये जो ट्रेडिंग होती है, गुड्स का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है, ये अपने अपने मतलब के हिसाब से ही होता है। जो प्रोड्यूसर्स हैं वो चीज़ों को बेच सकते हैं डोमेस्टिक मार्केट में भी या इंटरनेशनल मार्केट में भी, जहां पे भी उनको ज़्यादा प्रॉफिट नजर आएगा वहां पे उस हिसाब से वो चीज़ें बनाएंगे और उनको बेचेंगे। ठीक है भाई। और इससे दो तीन चीज़ें होंगी। पहली चीज़ क्या होगी, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर चीज़ बनी तो चीज़ बनने के बाद उसको डोमेस्टिक मार्केट में बेचने का कंपल्शन नहीं है। अगर एक्सपोर्ट मार्केट में एक्सपोर्ट करके ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है तो उसको एक्सपोर्ट किया जा सकता है। दूसरा, एक देश जो कि मान लीजिए अपने डोमेस्टिक प्रोड्यूस पे डिपेंडेंट है, अगर ये चीज़ों को बाहर से इंपोर्ट कर सके तो चीज़ों को बाहर से इंपोर्ट करने में क्या हो रहा है कि इस देश के लोगों के पास भी कुछ अल्टरनेटिव्स आ रहे हैं और हो सकता है कि ये अल्टरनेटिव्स जो डोमेस्टिक चीज़ें अवेलेबल थी उनसे बेटर हो। तो इससे दो चीज़ें होंगी। पहली बात तो लोगों को एक वाइड वैरायटी ऑफ गुड्स की चॉइसेस मिलेंगी। दूसरी बात, जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री होगी वो अपने आप को इवॉल्व करने की कोशिश करेगी। वो देखेगी कि ये जो बाहर से गुड्स आ रहे हैं ये कैसे अच्छे हैं, कैसे खराब है, और अगर ये अच्छे हैं तो कहीं ना कहीं हम भी इस प्रकार के गुड्स को बनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है टॉय इंडस्ट्री का। पहले इंडिया में, ठीक है, इंडिया इंडियंस के द्वारा बनाए गए टॉयज बिका करते थे, लेकिन एक समय ऐसा आया कि इंडिया में चाइनीज टॉयज डोमिनेट करने लगे। आज भी इंडिया में चाइनीज टॉयज डोमिनेट कर रहे हैं। हालांकि इंडिया की टॉय इंडस्ट्री को चाइना के इन्फ्लुएंस से निकालने की पूरी भरपूर कोशिश कर रही है सरकार, और आगे आने वाले समय में हो सकता है सरकार इस चीज में कामयाब हो भी जाए। बट कहीं ना कहीं बहुत लंबे समय के लिए इंडियन टॉय मार्केट को चाइनीज कंपनियों ने डोमिनेट किया है।
चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स ने अपने देश में लोगों के लिए टॉयज बनाए, बाद में उनको पता चला कि भाई इंडिया में टॉयज की काफी डिमांड है और इंडिया में टॉयज महंगे दामों पर बेचे जाते हैं। चाइनीज एक्सपोर्टर्स को पता चला कि हम तो सस्ते दामों में चाय बना रहे हैं, टॉय बना रहे हैं, तो इन्होंने इंडिया में बायर्स को टॉयज एक्सपोर्ट करने शुरू किए। इंडिया में जब ये चाइनीज टॉयज पहुंचे तो अच्छे भी थे और बहुत सस्ते दाम के थे, तो चाइनीज टॉयज एकदम से बहुत तेजी से बिकने लगे और एक साल के अंदर 70 से 80% जो टॉय शॉप्स थी ना इंडिया की, वो चाइनीज टॉयज को बेचने लगी। क्यों? क्योंकि इंडियन मार्केट में पहली बात तो चाइनीज टॉयज बच्चों को पसंद आ रहे थे, दूसरा ये सस्ते थे, तीसरा इंडिया वाले टॉयज इतने अच्छे नहीं थे चाइनीज टॉयज जितने, और इंडिया वाले टॉयज महंगे भी थे। तो Indian toy industry Chinese toy industry के सामने एक प्रकार से फेल होती नजर आने लगी और इंडियन टॉय इंडस्ट्री बर्बाद ही होती चली गई और चाइनीज टॉय इंडस्ट्री ऊपर ही उठती चली गई। समझ गए? तो ये एक जनरल ट्रेंड हमको यहाँ पे देखने को मिला है। तो क्या बताया जा रहा है? In general with the opening of trade, goods travel from one market to another. Choice of goods in the markets rises, prices of similar goods in two markets tend to become equal. समझिए, जब एक मार्केट से दूसरे मार्केट चीज एक्सपोर्ट होती है तो एक कंट्री में वो गुड जितने दाम का बिक रहा था और दूसरे कंट्री में वो गुड जितने दाम का बिक रहा है, उनके बीच के डिफरेंसेस कम होने लगेंगे। तो चाइना से चीजें एक्सपोर्ट होकर अगर इंडिया आ रही है तो इंडिया में जिस दाम पे वो बिकेंगी और चाइना में जिस दाम पे वो बिक रही थी, इन दोनों के बीच का जो गैप होगा ना, वो धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा। इसको बोला जाता है इंटरनेशनल trade इंटीग्रेशन। और यहाँ पे इन दोनों कंट्रीज में, चाइना और इंडिया में जो प्रोड्यूसर्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ कंपटीशन करेंगे चीजों को कॉम्पिटिटिव तरीके से बेचने के लिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि दोनों एक दूसरे से 1000 किलोमीटर से भी ज्यादा से दूर है। फॉरेन trade मार्केट्स को कनेक्ट करता है, इंटीग्रेट करता है। प्रॉब्लम यह है कि भाई अगर आपकी टेक्नोलॉजिकल एफिशिएंसी कम है, टेक्नोलॉजिकल कॉम्पिटेंस कम है, तो आप हार जाओगे। और इसीलिए इंडिया की जो trade इंडस्ट्री है वो चाइना के सामने बहुत लंबे समय से हारती नजर आ रही है। हम कोशिश कर रहे हैं उसको सुधारने की, लेकिन अभी भी चाइना से बहुत पीछे हैं। देखते हैं कब हम लोग चाइना के साथ कैचअप कर पाएंगे। तो ये था इसका एनालिसिस दोस्तों। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस चैनल के बारे में बताएं। Have a great day, good bye.